हेलो फ्रेंड्स, Ratlami zayka में आपका welcome है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ आलू के पापड़ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये सिर्फ मैंने तीन आलू से बनाए हैं और ये बहुत ही टेस्टी और खस्ता बनते हैं। आप देख सकते हैं कि ये कितने पतले पापड़ बने हैं, बहुत ही बढ़िया बने हैं ये पापड़। और मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये कितने खस्ता बने हैं। ये देखिए, ये मैंने तीन चिप्स वाले आलू लिए हैं। आपको चिप्स वाले आलू ही लेना है। अगर आप नॉर्मल आलू लेंगे तो वो आलू से जब आप पापड़ फ्राई करेंगे ना तो वो लाल पड़ जाएंगे। तो चिप्स वाले आलू ही इसमें यूज़ करें। आलू का छिलका आपको अच्छी तरह से निकालना है। अगर इसमें छिलका रह जाएगा तो आपके जो पापड़ हैं वो ख़राब भी हो सकते हैं। तो इसे अब हम रफली काट लेंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत ही जल्दी ये पापड़ बन जाते हैं। आपको बिना कोई झंझट के, बिना कोई मेहनत के बहुत ही आसान तरीके से ये पापड़ बन जाते हैं। तो इसे मैंने रफली काट लिया है इस तरीके से। अब हम इसे पानी से तीन बार धो लेंगे क्योंकि इसमें स्टार्च रहता है। स्टार्च हमको निकाल देना है, तो हम इसे तीन से चार बार धो लेंगे। तो ये देखिए इसमें स्टार्च कितना है, पूरा पानी वाइट हो गया है एकदम। तो इसे हम निकाल देंगे। इसे मैं तीन बार धो लूँगी। और ये देखिए तीसरी बार मैंने धोया है तो इसमें पानी एकदम साफ़ है, साफ़ दिख रहा है आलू। तो इसे हम निकाल देंगे पानी को और जो आलू है उसे जार में डाल देंगे और इसमें एक कप पानी डाल देंगे। और इसका हमें फ़ाइन पेस्ट बनाना है, बिल्कुल भी इसमें आलू नहीं रहना चाहिए। एकदम हम इसका फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे और इस तरह से चलनी से छान लेंगे। इसे छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें बिल्कुल भी आलू नहीं आना चाहिए, नहीं तो आपके पापड़ फट सकते हैं, ख़राब हो जाएंगे। तो इसे हम जो ये मोटा मोटा बचा है इसे हम वापस से एक बार और ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल इस तरह से इसका फाइन पेस्ट बना लिया है। मैंने सिर्फ इसमें एक कप ही पानी डाला था। तो ये देखिए मैं आपको कप से नाप के भी दिखाती हूँ कि जो हमने आलू का पेस्ट बनाया है ये दो कप है। आप कोई भी एक मेजरिंग कप ले लें, कोई भी मतलब कटोरी भी ले सकते हैं। आप उससे नाप लें कि ये कितना है और उसके ही हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। दो कप हमने आलू का पेस्ट लिया है तो इसमें चार कप पानी डालेंगे, मतलब एक कप में दो कप पानी डलता है। तो इसे हम गैस की फ्लेम चालू करके और इसमें एक उबाल ले लेंगे। इसे आपको कंटिन्यू हिलाते रहना है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाता है। और ये देखिए पाँच मिनट बाद ये इस तरह से गाढ़ा होने लग गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम लो रख लेंगे क्योंकि हमें आलू को अच्छी तरह से पकाना है, कच्चा बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो पापड़ फटेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल ये अच्छी तरह से गाढ़ा हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए आप, ये जो चम्मच है ना, इसमें आप ये देखिए एकदम से हल्की सी परत आएगी और जब आप इसे उंगली से इस तरह से करेंगे तो ये देखिए इसमें एक निशान बन जाएगा। अब इस स्टेज पर हम क्या करेंगे, टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे और पापड़ अच्छी तरह से फूले तो उसके लिए पापड़ खार डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हम दो मिनट और पका लेंगे और आपको ये ध्यान रखना है कि आपको इसे कंटिन्यू हिलाते रहना है और आपके जो आलू है वो अच्छी तरह से पक जाना चाहिए। आलू कच्चे नहीं रहना चाहिए। अगर आलू कच्चे रह जाएंगे तो आपके पापड़ फट सकते हैं और पापड़ का टेस्ट भी चेंज हो जाएगा। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और 10 मिनट ऐसे ही ठंडा होने के लिए रख देंगे। आप चाहें तो इस स्टेज पर आप इसमें चिली फ्लेक्स या फिर जीरा भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब प्लास्टिक पर हम चम्मच से इस तरह से डाल देंगे। तो ये पापड़ को आपको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, मोटा बनाना है, क्योंकि ये सूखने के बाद थोड़ा सा पतला हो जाता है। पापड़ को मैं पंखे में ही सुखा रही हूँ, आप चाहें तो धूप में भी सुखा सकते हैं। और ये जब एक तरफ से थोड़े से सूख जाएं तो इस तरीके से आप इसे पलट दें ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरह से सूख जाए। और ये देखिए सूखने के बाद ये पतले हो गए हैं। ये पापड़ को मैंने धूप में दूसरे दिन सुखा लिया था, तो इस तरीके से ये बहुत ही अच्छे से सूख गए हैं। मैं आपको पापड़ फ्राई करके भी दिखाती हूँ। और ये देखिए डालते ही बहुत ही बढ़िया, ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं और ये साइज़ में भी डबल हो गए हैं। ये पापड़ बनाने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और ये पापड़ बहुत ही जल्दी सूख भी जाते हैं। तो दो दिन में ये पापड़ सूख जाते हैं।